हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। इस वीडियो में बात करने वाले हैं CS executive की डायरेक्ट एंट्री के बारे में। जैसे कि आपको पता है CS executive की डायरेक्ट एंट्री स्कीम में कुछ चेंजेस हुई हैं। जैसे कि पहले जो डायरेक्ट एंट्री की स्कीम थी वो कुछ लिमिटेड से बच्चों को एप्लीकेबल थी, बट अब जो है डायरेक्ट एंट्री का स्कीम, स्कीम का जो स्कोप है, जो कैंडिडेट्स है, मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, वो बढ़ा दिया गया, दायरा जो है बढ़ा दिया गया है। ठीक है, तो मेरा नाम है बच्चों C A C S Sandeep Arora और इस वीडियो में बात करने वाले हैं डायरेक्ट एंट्री स्कीम के लिए कौन कौन से बच्चे एलिजिबल हैं जो जून में अपडेट्स आई हैं उनके अकॉर्डिंग। ठीक है बच्चों, तो चलिए सबसे पहले हम आ जाएंगे अपनी इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे। जब आप फॉर्म फिल करते हो तो मैं आपको डायरेक्टली वहीं से ही दिखाऊंगा कि वहां पर क्या स्पेशली साफ तौर पे क्लियर क्लियर आपको लिखा हुआ है। जब हम फॉर्म में जाते हैं, एग्जीक्यूटिव सेलेक्ट करते हैं, तो आपके पास ये सारी ऑप्शंस आ जाती हैं। मतलब क्या है, पहले पहले जो CS executive की डायरेक्ट एंट्री की स्कीम का जो दायरा था वो सिर्फ और सिर्फ दो तरीके के स्टूडेंट तक एप्लीकेबल था। ठीक है, मतलब उसका जो डायरेक्ट एंट्री मींस आपको C S double T exempt उन बच्चों को होता था जो क्या है, नंबर एक CA फाइनल एग्जाम पास होते थे जो बच्चे, नंबर दो जो सीएमए फाइनल एग्जाम पास होते थे, CA फाइनल या सीएमए फाइनल। अब जो उसका दायरा है वो बढ़ा दिया गया है। ठीक है, अब जो उसका दायरा है नंबर तीन, जैसे कि आप देख सकते हो तीसरी कैटेगरी जो दी गई है ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए है, ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए है। मतलब किसी भी स्ट्रीम से, चाहे आप आर्ट्स स्ट्रीम से हो, चाहे आप मेडिकल से हो, चाहे आप कॉमर्स से हो, नॉन मेडिकल से हो, किसी भी स्ट्रीम से हो, आपको अगर ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स हैं तो फिर आपको सीएस डबल ई टी के एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। आपकी सीधा ही एंट्री जो है CS executive प्रोग्राम में हो सकती है। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले उन बच्चे, वो बच्चे सुने जो ग्रेजुएट हैं और सीएस कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, वो डायरेक्ट एंट्री स्कीम में आ सकते हैं और उनके जो एग्जाम है डायरेक्टली डायरेक्टली CS executive के होंगे। ठीक है बच्चों, उनके जो एग्जाम है डायरेक्टली CS executive कोर्स में होंगे। और जिन बच्चों के मार्क्स, मान लीजिए जिन बच्चों ने सिर्फ ग्रेजुएशन करी हुई है, किसी भी स्ट्रीम से है, arts, commerce, medical, non medical, किसी भी स्ट्रीम से, बट उनके जो मार्क्स है वो 50% से कम है, 48% है, 42% है, जितने भी परसेंट हैं, उनको सी एस डबल टी का एग्जाम देना होगा। अब कई बच्चों का, बहुत सारे बच्चों का कमेंट मुझे आया कि सर क्या मुझे क्या मुझे मेरे 50% से कम मार्क्स हैं, क्या मैं सीएस नहीं कर सकता? बिल्कुल बच्चों आप कर सकते हो, बट आपको जो सी एस डबल टी की एग्जामेशन है वो नहीं मिलेगी। मतलब आपको सी एस डबल टी के एग्जाम देने होंगे। अगर आप डायरेक्ट एंट्री स्कीम में आना चाहते हो तो आपको 50% मार्क्स लेने ही होंगे, कम से कम आपके होने ही चाहिए। ठीक है, तो तीसरी कैटेगरी कौन सी एड ऑन कर रही है, ग्रेजुएट। ग्रेजुएट बच्चे जो 50% मार्क्स जिनके हैं उनको डायरेक्ट एंट्री स्कीम का बेनिफिट मिलेगा। मतलब उनको एग्जीक्यूटिव में, एग्जीक्यूटिव में क्या करना होगा, डायरेक्ट एंट्री फॉर्म भरना होगा। और चौथी कैटेगरी है पोस्ट ग्रेजुएट। चौथी कैटेगरी है पोस्ट ग्रेजुएट के लिए कोई मार्क्स की कोई कंडीशन नहीं रखी गई है, ठीक है। मतलब अगर आप एम कॉम, एम बी ए, ठीक है, एम एस सी करी हुई है आपने, तो एम फिल करी हुई है, तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, सीएस के फॉर्म भर सकते हो एग्जीक्यूटिव के, ठीक है, आप एलिजिबल हो। तो कुल मिला के चार तरीके की कैटेगरी, दूसरे से दो पहले ही थे, सीए फाइनल पास या फिर सीएमए फाइनल पास, ठीक है। तीसरी कैटेगरी ग्रेजुएट, किसी भी स्ट्रीम से हो, बट मार्क्स क्या है, पचास परसेंट होने चाहिए। और चौथी क्या है, पोस्ट ग्रेजुएट, उसके लिए कोई कंडीशन नहीं है, कोई शर्त नहीं है मार्क्स की। तो बच्चों ये तरीके के चार तरीके के बच्चे हैं जो डायरेक्ट एग्जीक्यूटिव स्कीम में एप्लीकेबल हैं, मतलब उनको स्कीम एप्लीकेबल है, फॉर्म डायरेक्ट एंट्री स्कीम के अकॉर्डिंग एग्जीक्यूटिव का भर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो इस वीडियो में इतना ही बच्चों। वीडियो अगर आपको पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को Subscribe करना, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। थैंक यू बच्चों।